नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
उत्तर प्रदेश के कानपुर में एक सनसनीखेज खबर सामने आई। यहां बिठूर के एक गांव में लापता युवती का शव देर रात बाग में मिला। छात्रा के मुंह में कपड़ा ठूसा हुआ था। परिजनों ने गांव के तीन सगे भाइयों पर दुष्कर्म के बाद हत्या की आशंका जताई है। पिता का आरोप है कि बीते शनिवार को आरोपियों ने उनकी दो बेटियों के साथ छेड़खानी की थी, जिसका विरोध करने पर दबंगों ने पूरे परिवार को पीटा था। पुलिस से शिकायत की गई, लेकिन कोई कार्यवाही नहीं की गई। यदि पुलिस समय पर सचेत हो जाती तो आज उनकी बेटी जिंदा होती। बिठूर के गांव में रहने वाली 19 वर्षीय की युवती सोमवार शाम 7:30 बजे घर से दुकान पर कुछ सामान लेने के लिए निकली थी, लेकिन लौट कर नहीं आई। खोजबीन शुरू की गई तो देर रात 12 बजे गांव से करीब 400 मीटर दूर एक अमरूद के बाग में युवती का शव पड़ा मिला। सूचना पर डीसीपी पश्चिम संजीव त्यागी, एडीसीपी पश्चिम अभिषेक अग्रवाल समेत अन्य पुलिस अफसर और फॉरेंसिक टीम जांच करने पहुंची। सबको पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। अब मंगलवार को पोस्टमार्टम के बाद ही मौत का कारण साफ हो सकेगा। युवती के पिता का आरोप है कि शनिवार को गांव के युवकों ने उनकी दोनों बेटियों से छेड़खानी की थी। परिवार के लोगों ने उसका विरोध किया तो दबंगों ने परिजनों को जमकर पीट भी दिया था। बिठूर थाने में शिकायत की थी, लेकिन पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की। गांव के ही तीनों युवकों पर अगवा कर रेप के बाद हत्या की आशंका जताई गई है। पुलिस कमिश्नर असीम अरुण ने बताया कि शक के आधार पर पुलिस ने गांव के तीनों युवकों को हिरासत में लिया है। सख्ती से पूछताछ की जा रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही हत्या की वजह साफ हो पाएगी। इसके बाद आगे की कार्रवाई होगी। Bureau report, IPN।